Mumbai Vakola hotel में massage, स्पा सेवाओं का लालच देकर बंदूक की नोक पर लूटपाट करने के आरोप में सात लोग गिरफ्तार। Mumbai पुलिस ने कहा कि एक शिकायतकर्ता Vakola पुलिस स्टेशन पहुंचा और उसने कहा कि वह एक होटल में गया था जहां बंदूक की नोक पर एक गिरोह ने उसे लूट लिया। Mumbai Vakola hotel में massage, स्पा सेवाओं का लालच देकर बंदूक की नोक पर लूटपाट करने के आरोप में सात लोग गिरफ्तार। शनिवार को संदिग्धों की जब्त संपत्ति के साथ Mumbai पुलिस के अधिकारी। Mumbai पुलिस ने शनिवार को कहा कि उसने पश्चिमी Mumbai के Vakola इलाके में एक होटल में massage और स्पा सेवाओं का लालच देकर ग्राहकों को बंदूक की नोक पर लूटने में कथित तौर पर शामिल सात संदिग्धों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक सात जुलाई को मामले में शिकायतकर्ता Vakola पुलिस स्टेशन पहुंचा था। अपनी शिकायत में पीड़ित ने पुलिस को बताया कि वह होटल बाबा होम्स गया था जहां एक गिरोह ने बंदूक की नोक पर उससे लूटपाट की। 24 वर्षीय नीलेश सरोज के रूप में पहचाने गए आरोपी ने अपने चार साथियों के साथ मिलकर एक सावधानीपूर्वक योजनाबद्ध अपराध को अंजाम दिया, जिसमें धमकी, चोरी और अवैध धन हस्तांतरण शामिल था। हालांकि उनकी नापाक हरकतें अचानक खत्म हो गई जब Vakola पुलिस ने उन्हें सफलतापूर्वक पकड़ लिया, पुलिस ने कहा। पीड़ित द्वारा दर्ज की गई शिकायत के अनुसार बंदूक की धमकी के तहत संदिग्धों ने उन्हें Vakola स्थित एक होटल में मालिश सेवाएं प्रदान करने के लिए मजबूर किया। उसकी कमजोरी का फायदा उठाते हुए नीलेश ने अपने चार साथियों के साथ मिलकर पीड़ितों के बटुए से जबरन नकदी जब्त करने के अलावा पीड़ितों के व्यक्तिगत बैंक खातों से पर्याप्त धनराशि अपने खाते में स्थानांतरित कर ली। पुलिस ने कहा कि बंदूक की नोक पर आरोपी पीड़ित से ऑनलाइन ट्रांसफर के रूप में पचानवे हजार रुपये लेने में कामयाब रहा और उसके कब्जे से दस हजार रुपये नकद भी छीन लिए। शिकायत मिलने पर Vakola पुलिस ने संबंधित आईपीसी धारा के तहत मामला दर्ज किया और तुरंत एक जांच टीम का गठन किया गया और संदिग्धों की तलाश के लिए भेजा गया। तकनीकी विशेषज्ञता का उपयोग करते हुए पुलिस टीम मिली कि आरोपी अंधेरी इलाके में मौजूद है। एक अधिकारी ने कहा, इस सुराग पर कार्रवाई करते हुए अधिकारियों ने जाल बिछाया और नीलेश और उसके तीन साथियों को सफलतापूर्वक पकड़ लिया। एक अधिकारी ने बताया कि गिरफ्तार किए गए चार लोगों की पहचान नीलेश शिवकुमार सरोज 24, विशाल राजेश सिंह 20, आदित्य उमाशंकर सरोज 19 और सुरेश रामकुमार सरोज 21 के रूप में हुई है।
इसके बाद उनसे मिली जानकारी के आधार पर तीन अतिरिक्त साथियों को भी गिरफ्तार किया गया। उन्होंने बताया कि उनकी पहचान कुलदीप शेषनाथ सिंह 28, सुरेश राम सिंह विश्वकर्मा 46 और सपोन कुमार अश्विनी कुमार शीत 38 के रूप में हुई है। पुलिस जांच में पता चला कि गिरफ्तार आरोपियों में से एक पहले Mumbai में एक स्पा सेंटर में काम करता था और उसके पास कुछ ग्राहकों के संपर्क विवरण थे। संदिग्ध ग्राहकों से संपर्क करने और उन्हें लुभाने के लिए सस्ती दरों पर सेवाएं देने के लिए उनके पास उपलब्ध नंबरों का उपयोग करते थे। अधिकारी ने बताया कि एक बार जब कोई ग्राहक होटल में आता था तो संदिग्ध उसे बंदूक की नोक पर धमकाते थे और लूटपाट करते थे। गिरफ्तारी के दौरान पुलिस ने उनके पास से तीन जिंदा कारतूस, दस हजार रुपये नकद और कुल नौ मोबाइल फोन आपत्तिजनक सबूत जब्त किए। यह सफल ऑपरेशन Mumbai पुलिस के जोन आठ के पुलिस उपायुक्त दीक्षित गेदाम के नेतृत्व में किया गया। पुलिस ने कहा कि मामले में आगे की जांच जारी है।